सो हे गाइस, तो कैसे हो सब लोग? I hope मस्त हो गए। मेरा नाम है Deepak and you are watching techno Bhai. So guys, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Free Fire प्लेयर्स के लिए, क्योंकि गाइस इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से USP PISTOL से ONE Tap Headshot मार सकते हो। सो गाइस, कभी कभी क्या होता है कि हमारे स्टार्टिंग के मैच में नेट चला जाता है या किसी कारणवश हम जो है वहाँ पे गन नहीं ले पाते हैं। जैसे कि आप स्टार्टिंग में जी एटीन गन लेते होगे तो यार वहाँ पे कभी कभी हमारे पास ना USP बच जाती है। ऐसा किस किस के साथ हुआ कमेंट बॉक्स में बताइएगा,
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
ठीक है। तो USP का जो डैमेज होता है वो ज़्यादा तो होता नहीं है, लेकिन जो उसका हेडशॉट रहता है वो 110 का होता है, ठीक है, मिनिमम। एंड ज़्यादा कि मुझे पता नहीं, मैंने 110 का ही देखा है। आप लोग बताइएगा कितना का है, वो भी कमेंट कर दीजिएगा। अगर किसी बंदे को हमने दो बार हेडशॉट दे दिया तो बंदा खत्म है, ठीक है। अगर लेकिन हम उसे USP से डैमेज दे रहे हैं, बॉडी डैमेज, तो वो खत्म नहीं होगा, उल्टा हमें ही मार देगा जी एटीन से, ठीक है। लेकिन गाइज आप USP से कैसे ONE Tap Headshot मार सकते हो, यार आज के इस वीडियो को ना पूरा देखना, बहुत ही ज़्यादा ओपी वीडियो है एंड आप इजीली समझ भी जाओगे कैसे ONE Tap Headshot लगता है। एंड गाइज मैंने पहले दो तीन वीडियो बना भी चुकी हैं कि आप one tap headshot Desert Eagle से, एम फाइव हंड्रेड गन से या कोई भी गन से कैसे मार सकते हो। एंड अगर आप ऑटो हेडशॉट सीखना चाहते हो तो मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बना दिया, आप जाके स्क्रिप्ट ले सकते हो एंड उसे अपने Free Fire गेम में डाल सकते हो। सो गाइज मैं उसे वैसे रिकमेंड भी नहीं करूँगा, आप ONE Tap Headshot सीख लो ईजिली। इस वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए। एंड अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड गाइज स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना।
सो गाइस देखो, सबसे पहले बात आती है आपके जो Free Fire है उसकी सेंसिटिविटी की। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो मेरे मोबाइल की सेंसिटिविटी बिल्कुल फुल है। एंड मैं आपको भी रिकमेंड करूँगा कि आपके मोबाइल कैसा भी हो आप उसमें फुल सेंसिटिविटी पे खेलना सीख जाओ, ठीक है। क्योंकि जितने प्रो प्लेयर्स हैं सब फुल सेंसिटिविटी पे बजाते हैं गेम को, कोई कोई है जो नहीं बजाता। उसके बाद गाइस ग्राफिक है, ग्राफिक पे आइएगा, अल्ट्रा में कर लीजिए एंड हाई एफपीएस पे आपको गेम चलाना है। हाई एफपीएस पे क्या होगा कि आपकी बैटरी ज़्यादा पिएगा लेकिन और कुछ नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आपका फ़ोन छोटा है, कम रैम है तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। मैं तो भाई रिकमेंड करूँगा अगर जिनके फ़ोन फोर जी बी से ऊपर है वो इस तरह की सेटिंग कर लें। एंड कस्टम एच आप अपने हिसाब से कर सकते हो, जैसे कि आपको आपका जो अंगूठा है वो ड्रैग करने के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मतलब कैसे कैसे ड्रैग करते हैं। एंड गाइस जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो आता है आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर एक गेहूँ या चने के चने के दाने के बराबर आपको थोड़ा सा पाउडर लगाना है, जिससे आपको ड्रैग करने में थोड़ी आसानी हो जाए एंड ईजिली आपको जो है ड्रैग हो सके, जिससे आपकी फ़ोन की स्क्रीन फूटे ना, ठीक
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
ठीक है। क्योंकि ड्रैग करने में कई लोग ऐसा करते हैं आपकी फ़ोन की स्क्रीन में ही अपने अंगूठे को घुसा देते हैं, ठीक है। तो अब गाइस आपको क्या करना है, अपने जो ट्रेनिंग है उसमें जाना है, ठीक है। वो वाली ट्रेनिंग में दूसरी ट्रेनिंग की बात कर रहा हूँ, अभी बता दूंगा आपको, बस वीडियो को पूरा देखिए। एंड गाइस आपको मैच को कर देना है स्टार्ट। अगर मैच स्टार्ट ना हो तो आपका इमोट चला देना है। एंड एक बोनस टिप मैंने आपको बता दिया, इसी बात पे एक लाइक बनता है, ठीक है। अगर कोई मैच स्टार्ट नहीं होता है तो आप इमोट चला देंगे तो तुरंत मैच स्टार्ट हो जाएगा, कभी कभी होता है पर ऐसा भी। सो अब गाइस मैं आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। देखिए जब से अपडेट आया है, ये अपडेट के बाद ये बंदा यहाँ पे आ चुका है एंड ये बंदा सिर्फ हेडशॉट सीखने के लिए है, ठीक है। यहाँ पे आप इजीली अपना हेडशॉट जो है सीख सकते हो कोई भी गन लेके यहाँ से। एंड मैं यहाँ पे आपको करके दिखाने वाला हूँ। सो गाइस देखिए यहाँ पे मैं ले लेता हूँ USP गन, ठीक है, पिस्टल, एंड एक मैं ले लेता हूँ गन, शॉर्ट गन, और क्या लूँ, एक थॉमसन ले लिया है, ठीक है। चलो हम सीखेंगे तो USP से ओनली, ठीक है, USP हम चलाएंगे। तो गाइस अब हेडशॉट मारने के लिए देखिए आपको करना क्या है, पहले तो गाइस मैं आपको बता दूं, अगर कोई बंदा आपको हेडशॉट देता है, आप उसे कैसे पहचान सकते हो कि वो बंदा हमें हेडशॉट देने वाला है, हमें बच के रहना है। सो गाइस देखिए, जब भी कोई बंदा हेडशॉट देने के लिए कोशिश करता है, हेडशॉट देने की प्रैक्टिस करता है, हेडशॉट देने की ताक में रहता है कि उस बंदे को हेडशॉट मार दूँ, तो वो क्या करता है गाइस, ऐसे ऐसे घूमता है या आराम से चलता है और नीचे की तरफ देखता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, मेरा जो एम है वो है नीचे की तरफ एंड मैं आराम से चल रहा हूँ, ठीक है। मैंने मतलब कि स्प्रिंटिंग नहीं कर रखी है। तो ऐसे ही हर एक बंदे की ज़्यादातर पहचान होती है कि वो वन टैप देगा पक्का, इस तरीके से, ठीक है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो आप भी गाइज समझ जाएगा अगर कोई आपको वन टैप से बचना है तो। ये मैंने आपको एक छोटी सी ट्रिप बता दी, इस बात पे एक और लाइक बनता है। एंड कमेंट बॉक्स में बताना कि किस किस के साथ वो वाला केस हुआ है कि स्टार्टिंग में गन नहीं मिलती, या तो नेटवर्क की वजह से या कुछ काम की वजह से, जिससे आपके हाथ में यूएसपी रह जाती है, ठीक है। एंड गाइस चलिए अब मैं आपको बताता हूँ वन टैप आपको कैसे मारना है यूएसपी गन से। सो गाइस देखो, वन टैप मारने का एक ही मूल मंत्र है, ड्रैग हेडशॉट, ठीक है। मतलब आपको ड्रैग देना है, बंदे को ड्रैग दे के लगाना है। कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो एम है वो रेड होता है कि बंदे की बॉडी पे चिपक जाता है, एंड हम कितना ही ड्रैग कर लें भैया, बंदा जो है वो बंदे के हेडशॉट नहीं लगते, कभी कभी लग जाता है तुक्के से। लेकिन गाइज हेडशॉट आप कैसे मारेंगे वो मैं आपको बताऊंगा, देखिए अब। सो गाइज उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो एम है उसको नीचे की तरफ रखना है एंड एक साथ ड्रैग करना है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मैं भी प्रो प्लेयर हूँ तो हर बार मुझसे भी ड्रैग लगेगा, मतलब हेडशॉट लगेगा। तो आपको क्या करना है गाइज, इसी ट्रेनिंग मोड में, ये जो ट्रेनिंग मोड मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको कम से कम दो से तीन घंटे प्रैक्टिस करनी है, जिससे जो आपका अंगूठा है उसको एक तरीके से अंदाज़ा हो जाए कि मुझे किस स्पीड से और कितने टाइम में ड्रैग करना है जिससे कि बंदों को हेडशॉट लगे। और ये ट्रिक आपको कम से कम दो से तीन घंटे इसी ग्राउंड में आके करनी है। सो गाइस मैं आपको सच बताऊँ ना, यहाँ पे मैंने कम से कम दो से तीन घंटे प्रैक्टिस की एंड उसके बाद गाइस मेरे अंगूठे को ना एक तरीके से आदत होगी हेडशॉट मारने की, ठीक है। तो मैं आपको कुछ यहाँ पे मैच में मैंने यूएसपी चलाई थी एक आध बार, तो उससे मैंने हेडशॉट मार के देखे तो उससे सही लग रहे थे एंड मैं हर एक गन से कोई सी से भी हेडशॉट मार सकता हूँ ईजिली, ठीक है। तो गाइस बहुत ईजी है हेडशॉट मारना। एंड मैंने यहाँ पे अब मैं जैसे वीडियो बना रहा हूँ और मैं आपको बताऊँगा, तो मेरा जो फोकस है ना वो आपको बताने पर रह जाएगा, तो इससे हेडशॉट थोड़े कम लगेंगे। लेकिन मैंने एक अपना गेम प्ले यहीं का रिकॉर्ड किया है, मैं आपको उसको दिखा सकता हूँ, आपके सामने चल रहा होगा, हो सकता है। सो उसे मैंने दबा के हेडशॉट मारे थे, ठीक है, क्योंकि एक बंदा कह रहा था मुझसे कि भाई तुझ पे खुद तो हेडशॉट मारने आते ही नहीं है, दूध दिखा रहा है हमें मार के। तो मैंने उससे कहा भाई जब मैं वीडियो बनाता रहता हूँ तो मेरा फोकस वीडियो बनाने पर रहता है, ना कि हेडशॉट मारने पर, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा चलो यार पहले अपना गेम पर रिकॉर्ड कर लेते हैं यहाँ पे आके, एंड उसके बाद हम वॉइस ओवर कर देंगे उसके पीछे, ठीक है। देखिए आप लोग देख ही सकते हो गाइस किस तरीके से यहाँ पे हेडशॉट ठुक रहे हैं धांसों वाले, एंड इमोट चला के आप कैसे भी करके यहाँ पे हेडशॉट जो है मार सकते हो। लेकिन उसके लिए जो गाइस आपका जो रेड डॉट है ये नीचे रहना चाहिए, मतलब एम बोर्ड जो है, एम है सॉरी, ये जो एम है ना आपका ये नीचे रहना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे नीचे। तो देखिए गाइस यहाँ पे मैं मारता हूँ, ये इस वाले इमोट को चला के पता नहीं क्यों नहीं लगता यार हेडशॉट। देखिए इस वाले इमोट को चलाता हूँ ना तब नहीं लगता हेडशॉट, कभी कभी अब की बार लगा, ठीक है। तो गाइस इस तरीके से आप इजीली हेडशॉट मार सकते हो किसी भी बंदे को, लेकिन उसके लिए गाइस आपको कम से कम दो से तीन घंटे प्रैक्टिस करनी होगी इसी मोड में आके, ठीक है। और आपको अगर बाहर जाके प्रैक्टिस करनी है आप बाहर जाके भी कर सकते हो, लेकिन बाहर जाके क्या होता है कि यार जो है वहाँ पे आपको आगे पीछे से बंदे भून देते हैं, तो इससे आपकी अच्छे तरीके से प्रैक्टिस नहीं हो सकती। लेकिन यहाँ पे जो बंदा है बहुत अच्छा खड़ा किया है। एंड गाइज आप मुझे अगले वीडियो का टॉपिक भी सजेस्ट कर देना, ठीक है, कि अगले वीडियो किस टॉपिक पे आए, मैं ज़रूर से कोशिश करूँगा उस पर टॉपिक पर वीडियो बनाने की। तो हेडशॉट यार पड़ नहीं रहा है मुझे लगता है, हाँ पड़ तो रहा है।
Okay guys, so I hope guys आपको ये वीडियो जो है पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने फ्रेंड के साथ एंड गाइज शेयर भी कर दीजिएगा। सो आई होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। सो गाइज मिलते हैं एक और अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।